कुछ समय पहले हम लोगों ने बात करी थी कि कैसे आज की तारीख में मूवीज़ को कहीं ना कहीं पॉलिटिकल एजेंडाज के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। और ठीक ऐसा ही हमें केरला स्टोरी के समय भी देखने के लिए मिला था, जब कर्नाटका इलेक्शन के ठीक पहले से रिलीज़ किया गया था। हालांकि मैं इस बात को नहीं मानता हूं, लेकिन जो चीज़ दिखाई देती है उसको हम आ, मना भी नहीं कर सकते, झुटला भी नहीं सकते। अब ऐसे ही Emergency का टीज़र रिलीज़ हुआ है। नवंबर में इस मूवी की रिलीज़ डेट निकलकर सामने आई। कंगना इसमें इंदिरा जी का किरदार निभा रही हैं और काफ़ी सारे अहम किरदार हैं जो कि यहाँ पर आपको दिखने वाले हैं, चाहे वो जयप्रकाश जी हों या फिर अटल बिहारी वाजपेयी जी हों, सब के सब आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। लेकिन अगर हम लोग बात करें मुख्य तौर पर इस टीज़र की, तो कंगना रनौत की फिल्म Emergency का इंतज़ार फैंस को इस समय बेसब्री से है, ये बात सही है। इस फिल्म में कंगना भारत के पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी का रोल निभा रही हैं। फिल्म का एक टीजर पहले रिलीज हो चुका है, जिसके जरिए एक्ट्रेस के लुक को रिवील किया गया था। वहीं अब नए टीजर में कंगना रनौत अपने देश की रक्षा करने का प्रण लेती हुई नजर आ रही हैं। ट्रेलर में उनका डायलॉग है कि इंदिरा ही इंडिया है। टीजर की शुरुआत 25 जून 1975 के दिन से होती है। हर तरफ अफरा तफरी मची हुई है। कई लोगों को पुलिस वालों पर पत्थर बरसाते हुए देखा जा सकता है। पुलिस भी जवाबी कार्रवाई करती दिखती है और इसके बाद इसी तस्वीर के साथ न्यूज़पेपर कटिंग भी सामने आती है, जिसमें लिखा होता है कि भारत में Emergency लागू कर दी गई। वहीं दूसरे सीन में आप जयप्रकाश नारायण बने एक्टर Anupam Kher को जेल में बंद देखते हैं। वो कहते हैं कि भारत के इतिहास की सबसे अंधेर घड़ी आ चुकी है। सरकार राज नहीं, अहंकार राज है। ये हमारी नहीं, इस देश की मौत है। इस तानाशाही को रोकना ही होगा। इन सब के बीच आपको टीवी चैनल पर टेलीकास्ट सस्पेंड होते और आंदोलन करते लोगों की तस्वीरें भी देखने को मिलती हैं। जगह जगह लिखा होता है, टॉर्चर बंद करो, राइट्स वापस करो। सड़कों पर उतरे लोग तानाशाही बंद करने की मांग करते दिखते हैं। टीजर के आखिर में कंगना रनौत इंदिरा गांधी के गेटअप में दिखाई देती हैं और उनका डायलॉग आता है कि मुझे इस देश की रक्षा करने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि इंडिया ही इंदिरा है और इंदिरा ही इंडिया है। अपनी फिल्म को लेकर कंगना रनौत ने कहा कि Emergency हमारे इतिहास के सबसे महत्वपूर्ण और डार्केस्ट चैप्टर में से एक है, जिसे युवा भारत को जानना जरूरी है। ये एक महत्वपूर्ण कहानी है और मैं इस रचनात्मक यात्रा को मेरे साथ शुरू करने के लिए प्रतिभाशाली एक्टर स्वर्गीय सतीश कौशिक जी, अनुपम जी, श्रेयस महिमा और मिलिंद की शुक्रगुजार हूँ। मैं भारत के इतिहास के इस उल्लेखनीय प्रसंग को बड़े पर्दे पर लाने के लिए उत्साहित हूँ। जय हिंद। इस फिल्म का निर्देशन खुद कंगना रनौत ने किया है। टीजर के साथ फिल्म की रिलीज डेट का भी ऐलान कर दिया गया है। Emergency फिल्म 24 नवंबर 2023 को दुनिया भर के सिनेमाघरों में रिलीज होगी। फिल्म में कंगना भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के रोल में है। Anupam Kher जयप्रकाश नारायण का रोल कर रहे हैं। वहीं श्रेयस तलपड़े को अटल बिहारी वाजपेयी का रोल मिला है, जबकि महिमा चौधरी को पुपुल जयकर के रोल में देखा जा सकता है। फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ का किरदार मिलिंद सोमन निभा रहे हैं और विशाख नायर संजय गांधी के रोल में। दिवंगत एक्टर सतीश कौशिक Emergency में जगजीवन राम के रोल में नजर आने वाले हैं। जाहिर सी बात है, इस मूवी को लेकर भी काफ़ी बड़ा एंटिसिपेशन बना हुआ है पब्लिक के बीच में और पब्लिक चाहती है इस मूवी को देखना। क्या कहना है आप लोगों का टीजर को देखने के बाद कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।